हेलो नमस्कार दोस्तों आज मैं शुरू कर रहा हूँ एक नया ट्रैक उत्राखंड में है ये ट्रैक वैली ओफ फ्लावर्स मैं पंकश बैक्पैकर आपका स्वागत करता हूँ तो इस ट्रैक पे आने के लिए आप अगर दिल्ली से चलते हैं तो मैं थोड़ा आपको आइडिया देता हूँ दिल्ली से जब आप चलेंगे तो आपको आना पड़ेगा जोसिमट जो लगबग 500 किलोमेटर है और ये आपका रूट पड़ेगा हरिद्वार, रिसी केस, देव प्रियाग चमोली होते हुए आप जोसिमट पहुंचेंगे जोसिमट के बाद में जो है आप स्टे कर सकते हैं वहाँ पर जोसिमट के बाद में आपको आना पड़ेगा गोविन घाट जो पड़ेगा लगबग 20 किलोमेटर और गोविन घाट में आपको पार्किंग करनी गाडियां हैं यहां के ही जो लोग हैं उनकी गाडियां हैं तो आप गोविंद घाट आएंगे जोसी मट से जोसी मट से जो गोविंद घाट पड़ेगा 20 किलोमेटर गोविंद घाट में आप अपनी गाड़ी की पार्किंग करेंगे वहां पे पार्किंग चार्ज आपको इस तो गोविंद घाट से जो पुलना है वो पड़ता है 3 किलोमेटर और वहां से आप टैक्सी से आएंगे और अब जिस जगह में खड़ा हूँ वो है यहां पर पुलना और पुलना से अब ट्रेक सुरू होता है और आप चाहें तो यहां से घोड़े भी ले सकते हैं लेकिन आप जाएंगे गंगरिया जो पड़ेगा हमें 10 किलोमेटर और पुलना से जो गंगरिया जाएंगे वो भी हम पैदल चलके जाएंगे तो लगबग 4-5 घंटे उसमें लगेंगे गंगरिया पहुंच जाएंगे गंगरिया में आप होम स्टे ले सकते हैं और स्टे कर सकते है या फिर जो है आप उपर जाएंगे value of flowers का यानि जो basically जो track शुरू होता है value of flowers का वो गंगरिया से शुरू होता है और गंगरिया जो है वो एक base camp मान सकते हैं गंगरिया से value of flowers पड़ेगा आपको 5 km लेकिन गंगरिया तक जाने के लिए आपको पहले पुलना से भी पैदल चलन किलोमेटर और गंगरिया से value of flowers पाँच किलोमेटर तो लगबग अब में पात 15 किलोमेटर चलने वाला हूं तो जैसा कि मेरा प्लान है मेरे दो दोस्त मेरे साथ है आज हमारा जो प्लान है वो यहीं है कि अभी पुलना से हम गंगरिया जाएंगे पैदल फिर वहां से कुछ खा पीके क्योंकि वहीं पर आपको मिलेगा कुछ छोटा मुटा खाने के लिए उसके बाद में हम value of flowers का ट्रेक करेंगे जो कि वहां से पड़ेगा पाँच किलोमेटर तो अभी यह मेरे दोस्त हैं यह पीछे देखिए आ रहे हैं और दोनों का नाम सतिंदर है और यह अभी अभी आपको परिचित करा देते हैं इस रास्ते से यह ऐसा रास्ता सुरू होता है पुलना से सिदी नुमा और और यह देखे इधर का व्यू बहुत अद्बूत खुप्सूरती है हमने जो ट्रैक सुरू किया है वो साड़े दस बजे सुरू किया है पुलना से और आज जो दिन है वो है चार अक्तुबर जविवारखा दिन तो अभी लगबग एक गंटा हो गया है ट्रैक करते हुए पुलना से गंगरिया के तरफ जाते हुए और जैसा अभी सामने देख रहे हैं लगबग वैसा ही ट्रैक का पूरा आभी तक जो तीन किलोमेटर हमने कवर किये हैं पुलना से सिदी नुमा खड़ी चड़ाई मौसम बहुत अच्छा हो रहा है दूप खिली हुई है ठंडी हवाए हैं और यह हमारे दमदार प्लेयर चड़ते हैं तो तीन किलोमेटर चड़ने के बाद क्या कहेंगे बहुत आसान चड़ाई है और यह आज तक के मेरी सबसे आसान जंगा पर चड़ चुके हैं चाइना में पत्थर मारने के लिए गई थे लिए अलावी निकिया मारना पास्ते हैं और बहुत आसान रास्ता है मैं एक और वापर उपर जाके दोबार फिर आऊँगा वाँ यह जो होसले हैं यहीं आपको जिताएंगे इस रस्ते पे तो दो घंटे ट्रैक के बाद जो हमने ट्रैक सुरू किया था पुलना से साड़े-दस बजे हम साड़े-बारा बजे अभी ट्रैक में ही हैं और यह देखे पीछे बड़ा अच्छा व्यू है यहाँ पर आपको दिखाता हूँ यह हिमालियन जो रेंज देख रही है आपको और अभी तक यह जो मेरे पीछे जो आप रास्ता देख रहे हैं लगबग ऐसा ही रास्ता है अभी तक जो हमने कवर किया है इन दो घंटों में अक्रिबन हम ने जो 6 किलोमेटर कवर की है वह लगबग इसी प्रकार का रास्ता ह अभी हम जा रहे हैं गांगरिया हमारा नुमान है कि जो पुलना से गांगरिया का जो दस किलोमेटर का रास्ता है उसको हम लगबग दो बज़े तक कवर कर लें ताकि उसके बाद हमें फिर वैली आफ फ्लावर्स के लिए निकलना है जो की राउंड 5 किलोमेटर फिर महां से पड़ेगी ठकान भरा जरूर है लेकिन जैसे याप प्रकरती के संद्रे को देखते हैं तो आपकी ठकान भी दूर होती है पैरों में एक जान सी बर जाती है तो अभी कैफे में हमने प्राठे और मैगी खाई है उसके बाद फिर से सफर को सुरू कर दिया है गंगरिया की त ऐसा ही ट्रेक अभी तक उतार चड़ाव का खेल जारी है वस्तम बहुत अच्छा है तो यह देखे आपको दिखाते हैं नजारे बहुत खुब्सूरत व्यूज वे नदी बैती ही और यह इसी ट्रेक में अभी लगबच शाड़े पांच शे किलोमेटर चलने के बाद में तो यह देखे क्या कुछ शूरत कजा रहा है नदी बैती ही और उचिए पहाड़ बहुत शांदार अधुद्ध यह खाशत है इस ट्रेक की बहुत शांदार मैंने काफी ट्रेक ट्र की है लिखेंगे मुझे बहुत प्यारा ट्रेक लग लग रहा है अलगी मजा आ रहा है कि मैं थोड़ा नीचे जा रहा हूँ लगी के पास चलके कुछ वक्त बिताया जाए कि शपर को और शुक्तूरत बनाया जाए तो काफी टॉफ ट्रेक है अभी तो हम गंगरिया भी नहीं पहुंचे हैं अलग बाग गंगरिया पहुंचने में अभी दो किलोमेटर बाकी हैं सांसे फूल गहीं है यह जैसा कि आप देख रहे हैं बिलकुल ऐसी खड़ी चड़ाई है पूरी सांसे फूला देने वाली जिपने भी ट्रेक हैं अन्जी तंदर जी कैसे हो बहुत बढ़िया तर कैसे चल रहे है बड़े आपकी स्पीड तो बहुत ज्यादा है आपको तो असर ही पट रहा है चड़ाई है डलानेगा अब मुझे आपकी टेक्निक पता लगए आपने जो वजन आगे रखाए ना उससे आपकी स्पीड बढ़ी है इसे टेक्निक से लोकर अब जाते हुए काफी टेफ ट्रैक है है इससे जतना ट्रैक इस से जतना ट्रैक अभी तक नहीं किया अब काफी ट्र्फ ट्रैक है पर ठीक है चलेंज गए इस ट्रैक के लिए जब भी आओ तो अपने फिटनेस बिल्कुल मैंटेन होने चाहिए विकॉट इस नौट एजी ट्रैक मैंने जितने भी ट्रैक किये हैं वह माइल टू मॉडरेट थे बाट इस सीवियर तो यह काफी ज्यादा टफ ट्रैक है अभी साड़े चार गंटे हुए हैं और अप्रॉक्समेटली ऐसा लग रहा है कि अभी शायद पौन गंटा और लग जाएगा तो लगबग साड़े पांच घंटे के असपास हम गंग्रिया पहुंचेंगे और फिर गंग्रिया से वैली ओफ फ्लावर्स जाएंगे क्योंकि गंग्रिया से ही वैली ओफ लॉ फ्लावर्स के लिए सो मेभी आज रात को हम वहीं रुकें वहां रुकने के लिए हॉमस्टे और गुरुद्वारा है तो और कल यह बड़ा टफ टास्क रहेगा कि हम दो ट्रैक एक दिन में करें हमकुंट साहिब भी और वैली ओफ फ्लावर्स भी लेट सी क्या होता है लेक प्लावर्स का सुबह के अभी छे बज़े हैं और यह ट्रैक मैंने सुरू किया गंग्रिया से और गंग्रिया से हमकुंट साहिब पढ़ता है छे किलोमेटर का ट्रैक तो अप्रोक्समेटली मैंने अभी एक घंटे में पांच मज़े चला था तो लगबग दो ठाई किलोमे पढ़ता है जहां गंग्रिया से आप ट्रैक सुरू करते हैं वहीं से एक डिप्रेंट पाथ चला जाता है जो वैली ओफ फ्लावर्स को जाता है और जो एक स्ट्रेट जा रहा है रास्ता वह हमकुंट साहिब को जाता है तो अज दोनों ट्रैक करने का प्लान है फर्स्ट हम कुंट साहिब और फिर वैली ओफ फ्लावर्स तो अभी 6 किलोमेटर का ट्रैक ही हो जाएगा फिर वापस आना है लगबग 5 किलोमेटर फिर वैली ओफ फ्लावर्स के लिए निकलूँगा और फिर वापस गंगरिया जाके और पुलना जहां से हमने ट्रैक को सुरू किया था और फिर वहां जो हमारी कार खड़ी है वहां से हम वापस जोसिमठ के लिए निकलेंगे तो लगबग आज 30 किलोमेटर का ट्रैक हो जाएगा और अभी बहुत अच्छा लग रहा है अभी सन भी नहीं है तो अच्छा मौसम है काफी ठंडा ठंडी हम आये हैं और इसी वज़ लेकिन थोड़ा सा टफ है तो फिजिकल फिटनेस बहुत जरूरी है अच्छे से ट्रैक को करने के लिए तो अभी चलते हैं उपर देखते हैं हिमकुन साइब की तरफ चलते हैं यह थोड़ा आपको ट्रैक दिखाता हूं इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कैसा ट्रैक होगा जो यह रास्ता देख रहे हैं यह लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है जो और ट्रैक जो मैंने कवर किया है उसमें लगबग यह देखा है कि एक जैसे हम उपर चड़ते हैं तो एक प्लेन एरिया आता है कभी ही की तरफ जाना है और इसी वज़े से यह थोड़ा ठकान दे है लेकिन आप फिजिकले फिट हैं मेंटली प्रिपेर हैं तो आप इसे इजी से कर पाऊगे यह देखें लगबग इसी तरह का यह ट्रैक है यह कुछ साइड व्यूज आपको दिखाता हूं अभी थोड़ा जो सुरस निकलेगा तो कुछ और अच्छा व्यूज आएगा कुछ और उपर पहुंचेंगे तो आपको थोड़ा और अद्बुत नजारों के साथ मिलेंगे यह मेरे टीम में सतिंदर भाई और एक उदर सतिंदर भाई हैं पूरे जोस के साथ ट्रैक को करते विए अब जो आपको ट्रैक को तो अब तक साथे किलोमेटर कवर कर लिया और मज़े की बात यह कि सीरप सवादो अगंते में कवर किया नॉंस्टॉप जो आपको टॉप दिख रहा है यहां तक हमें जाना है और अब हमें बचा हैं फिर वह हमें में को न साइब पहुंच कि मुझे बड़ा बज़ेदार रहा है कि आपको जिल भी दिखाते हैं और यह बना प्टफस ट्रैक रहा है और यह चोटा सा वाटरफॉल और यह आपको दिखाते हैं इस ट्रैक के दो रहा है कि अधिश्य को फाइनली चार सवाचार घंटे की ट्रैकिंग के बाद में हिमकुंड साहिब पहुंच गया हूं यह देखी हिमकुंड साहिब का गुर द्वारा है और यहां पर आते ही आपका वेलकम होगा एक बहुत ही शांदर खिचड़ी के साथ मैं बहुत ही लाजवाब स्वाधिश्ट थी अभी खिचड़ी खाई है और यह देखिए पूरा यहां पर खिचड़ी मिल रही है कि थाकान गिल्कुल घटा देगी खिचड़ी डिस्पेंसरी है मैं डोक्टरों तो मेरा ध्यान इस पर जरूर जाता है और आपको एक बहुत अच्छी दिखाते हैं जील दिखाते हैं अब बहुत ही आनंद दुबहों होता हुआ यहां पर हिमितिंट साइब पहुंचकर है यह देखी लेक हमकुंड साइब पर यहां पर काफे ज़्यादा ट्यूरिस्टाइब है बहुत सरदा है हमकुंड साइब की अब हुक्षनल देख और पिस्टिल क्लियर वाटर और यह बगल में अब देखी यहां पर गुर द्वारा है यहां प्यारदास होती हुँ यह गहरिया से मैंने ट्रैक क्या सबाज चार गिंटे में साड़े 6 किलोमेटर का ट्रैक और बहुत आनंदित मैसूस हुआ बहुत ठकान जैसे मिट गई हो इस खुबसूरत द्रश्य को देख कर तो यह था सारा कुछ हेंद कुण साहिब ट्रैक के बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताएं कहां से सुरू होता है कहां खतम होता है दिल्ली से मैं चला जो सीमट पहुंचा जो सीमट से मैं अगया गोविन्गार्ण से पुन्ना पुण्ना से ट्रैक कर दस किलो मेट का गंग्रिया का और गंग्रिया से श्चे क्लों मेटर का ट्रैक और फिर हम पहुंचाते हैं यहां पर हें गुंद बद्धियों को चाहिए थे कि लिए दिए मान आएवियू को जाना हुजू को आएखे वाजू करते हैं